नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की एक और नई वीडियो में। अब आपको पता चल ही गया होगा कि भारत ने नोटिस दे दिया है पाकिस्तान को कि वो उनका पानी रोक सकते हैं और उन्होंने इ- india को फोर्स किया है ये एक्शन लेने के लिए। अब ज़रा सा हम रिवाइंड में जाते हैं और देखते हैं कि आखिर ये हुआ क्यों। तो ये बात है कुछ साल पहले की, 2018 मई के महीने में नरेंद्र मोदी जी ने एक बयान दिया था अपने भाषण के दौरान कि blood and water can not flow together, पानी और खून एक साथ नहीं बह सकते। और उन्होंने उसी वक्त ये हिंट दे दिया था कि वो indus water treaty के ऊपर कोई बड़ा एक्शन ले सकते हैं जब उरी अटैक हुआ था। और अब लगभग 4-5 साल के बाद आप देखिए कि, अ, न्यू दिल्ली ने, न्यू दिल्ली की तरफ से यानी कि भारत सरकार की, केंद्रीय सरकार की तरफ से ये नोटिस जारी हो चुका है पाकिस्तान को कि वो इस ट्रीटी के अंदर बदलाव कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं जो 1960 में की गई थी। यहाँ पर आप हेडलाइन देखेंगे कि पाक एक्शन फोर्स्ड india. अब इसका मतलब क्या है, थोड़ा सा ये समझते हैं। india ने नोटिस दिया है पाकिस्तान को indus water treaty के लिए कि वो उसके अंदर मॉडिफिकेशन कर सकते हैं और 90 दिनों के अंदर जवाब मांगा है पाकिस्तान से कि वो इस मुद्दे को बैठकर आपस में सुलझाएँ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के जरिए। ठीक है, आगे इसमें क्या, अ, पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो india ने ये इशू ऑफ जो दिया है, नोटिस दिया है पाकिस्तान को मॉडिफिकेशन के लिए, ये, अ, सितंबर 1960 में ट्रीटी हुई थी और ये नोटिस जो भेजा गया है ये, अ, इसी महीने 25 जनवरी को भेजा गया, ये सोर्सेज ने बताया। Pakistan action have adversely impinged on the provisions of IWT यानी Indus water treaty and their implementations and forced India to issue an appropriate notice for modification of IWT, they said. तो इसमें क्लियर तौर पर यह बताया गया है कि इस ट्रीटी के मुताबिक पाकिस्तान ने कुछ वायलेशंस की हैं और वो भारत के साथ मिलकर इसके बारे में इन मुद्दों पर काम नहीं करना चाहते, जिनको लेकर पाकिस्तान की तरफ से कुछ ऑब्जेक्शंस हैं, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। और भारत के रिपीटेड एफर्ट्स के बाद भी ये म्यूचुअली एग्री नहीं हो पा रहा है आगे बढ़ने के लिए और पाकिस्तान ने किसी भी तरह के इशू को डिस्कस करने के लिए, अ, रिफ्यूज़ कर दिया है। जो ये, अ, 2017 से लेके 2022 तक, अ, जो भी इश्यूज थे जिनके ऊपर चर्चा होनी चाहिए थी वो नहीं हुई। और, अ, पाकिस्तान जो है कंटिन्यू अपना ए, इंसिस्टेंस जो है वो दिखा रहा है इस मामले में। वर्ल्ड बैंक ने भी रिसेंटली इनिशिएट किया कि ताकि दोनों पार्टीज़ जो हैं वो इस मुद्दे को सुलझा लें, india और पाकिस्तान। एक न्यूट्रल एक्सपर्ट और कोर्ट ऑफ, अ, आर्बिट्रेशन प्रोसेस के ज़रिए कोशिश की गई, लेकिन उसके बाद भी इसका कोई नतीजा नहीं निकला और, अ, गवर्नमेंट को।
मजबूर होना पड़ा ये नोटिस भेजने के लिए। अब ये कंचन गुप्ता जी के ट्वीट हैं, ये भारतीय सरकार के एक आप कह लीजिए कि मुलाजिम हैं, भारत सरकार के एक बहुत बड़े पद पर कार्यरत हैं और इनकी तरफ से ये ट्वीट्स आए हैं जिसमें इन्होंने ये डिटेल में बताया है कि आखिर ये इन नोटिस का मतलब क्या है और ये क्यों नोटिस भेजा गया है। तो पाक इसमें जो पहला ट्वीट है वो उसी में इन्होंने लिखा हुआ है इम्पोर्टेंट, और उसके बाद ये लिखते हैं कि पाकिस्तान जो इंट्रांसीजेंस मतलब पाकिस्तान की तरफ से जो भी बातें हो रही हैं on account of Pakistan intransigence, India has issued notice to Pakistan for modification. जैसा कि मैंने आपको पिछली स्लाइड्स में बताया कि ये जो ट्रीटी थी सितंबर 1960 में हुई थी और नोटिस 25 जनवरी को भेजा गया indus water treaty के लिए। This is as per article 12 three of I W T, उसके तहत ये नोटिस भेजा गया था। और india हमेशा से सपोर्ट करता रहा है कि हम आगे बढ़ें और एक रिस्पॉन्सिबल पार्टनर बने implementing I W T Indus water treaty को इम्प्लीमेंट करने में और एक अच्छी स्पिरिट के साथ करें। लेकिन पाकिस्तान के एक्शंस हमेशा इसमें रुकावट बनते हैं और इसके इम्प्लीमेंटेशन में, और अब भारत को, भारत मजबूर हो गया है कि वो अप्रोप्रिएट नोटिस या मॉडिफिकेशन करे इस ट्रीटी के अंदर। तो 2015 में पाकिस्तान ने कहा था कि वो एक न्यूट्रल एक्सपर्ट को इस ट्रीटी, इनकी जो ऑब्जेक्शन है उसको देखने के लिए और उस पर बातचीत करने के लिए एक न्यूट्रल एक्सपर्ट को अपॉइंट करें। तो india का एक किशन गंगा और रातले हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है वो बन रहा है, उसी की वजह से ये सारा इशू है। इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे। 2016 में पाकिस्तान ने यूनिलेटरली रिट्रैक्टेड दिस रिक्वेस्ट, उन्होंने इसको जो है रिफ्यूज़ कर दिया और प्रपोज किया कि कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में जाए ये मामला। This unilateral action by Pakistan is contravention of the graded mechanism of dispute settlement envisaged by Article 9 of Indus Water Treaty. तो ये आर्टिकल 9 का उल्लंघन है जो indus water treaty के अंदर की गई है और अकॉर्डिंगली india ने एक सेपरेट रिक्वेस्ट की इस मैटर पे लेके कि इसको वापस से रेफर किया जाए न्यूट्रल एक्सपर्ट के लिए। तो कभी वो कहते हैं न्यूट्रल एक्सपर्ट को दिया जाए, कभी कहते हैं कि कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन को दिया जाए। अब एक साथ दो-दो, अ, दोनों चीज़ें इनिशिएट नहीं हो सकती simultaneously. Process of the same question and the potential of their inconsistent or contradictory outcome creates an unprecedented and legally untenable situation which risk endangering Indus Water Treaty itself. तो आप एक साथ दोनों ऑब्लिगेशन नहीं कर सकते दोनों जगह पर। ये indus water treaty में ऐसा कोई भी प्रोविजन नहीं है। और वर्ल्ड बैंक ने इस चीज़ को एक्नॉलेज किया 2016 में और ये डिसीजन लिया कि वो रुकें, पॉज का उन्होंने डिसीजन लिया और इनिशिए-, इनिशिएशन किया। टू पैरेलल प्रोसेस एक साथ नहीं चल सकती और india से रिक्वेस्ट किया कि पाकिस्तान से बात करके वे आउट किया जाए इस मामले पे लेके। लेकिन बार-बार india के एफर्ट करने के बाद भी पाकिस्तान से कोई म्यूचुअली एग्रीबल वे पॉसिबल नहीं हो पाया। पाकिस्तान ने रिफ्यूज़ कर दिया इस बारे में। पांच मीटिंग हुई परमानेंट इंडस कमीशन की, जो 2017 से 2022 तक, लेकिन उसमें पाकिस्तान ने कोई भी सहयोग नहीं दिया और पाकिस्तान कंटिन्यू इंसिस्ट करता रहा वर्ल्ड बैंक से। और अभी उन्होंने रिसेंटली फिर से कहा कि आप एक न्यूट्रल एक्सपर्ट और कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन प्रोसेस को दोबारा शुरू करें और पैरेलल कंसिडरेशन नहीं चल सकती, ये indus water treaty का उल्लंघन है। तो इसी के बाद इस तरह की वायलेशन होने के बाद भारत सरकार ने अब ये डिसाइड किया है कि वो नोटिस दें पाकिस्तान को और इस जो ट्रीटी है इसको रेक्टिफाई करें या इसको मॉडिफाई करें। अब मॉडिफिकेशन करते वक्त india ये भी ध्यान रखेगा कि जो बासठ, साठ, बासठ साल में जो भी india पाकिस्तान के रिलेशंस रहे हैं उनको भी ध्यान में रखा जाएगा। ये इन्होंने अपने आखिरी ट्वीट में लिखा। अब भारत आखिर क्यों इस ट्रीटी को मॉडिफाई करना चाहता है, इसके बारे में आगे बात करते हैं। तो जैसा कि आपको स्टार्टिंग से लेके अभी तक बताया कि 2015 में ये ट्रीटी हुई थी और उसके बाद पाकिस्तान को दरअसल ये परेशानी थी कि जो ये प्रोजेक्ट चल रहे हैं इनकी वजह से पाकिस्तान का पानी रुक ना जाए या उसको पानी की सप्लाई में कोई दिक्कत ना आए। और दूसरी तरफ कुछ मंशाएँ ऐसी भी होती हैं कि ज़्यादा दूसरा मुल्क ज़्यादा तरक्की ना कर ले या हम कैसे इस प्रोसेस को डिले करें, कैसे इसमें रोड़ा अटकाएं। तो यही सब यहाँ पर भी की करने की कोशिश की गई। india ने अब पाकिस्तान के ऊपर ये आरोप लगाया कि भाई वो वायलेट कर रहे हैं जो ग्रेडेड मैकेनिज्म है indus water treaty का आर्टिकल 9 के तहत कि भाई वो दोनों प्रोसेस एक साथ नहीं चला सकते, न्यूट्रल एक्सपर्ट की और कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन उसमें इस मुद्दे पे दखल अंदाजी करे, ये दोनों चीज़ें एक साथ नहीं चल सकती। और पिछले अप्रैल में वर्ल्ड बैंक ने जो कि एक इंडिपेंडेंट पार्टी है उसमें ये डिसीजन दिया था कि ये रिज्यू अभी पॉज की जाएं दोनों प्रोसेस और india और पाकिस्तान जो है वो आपस में बात करे। हाउएवर india ने इस चीज़ को अपोज किया और पैरेलल प्रोसेस चलाने के लिए मना कर दिया। जो फॉर्मर एम्बेसडर हैं पाकिस्तान के, उन्होंने अपना नाम ना लेने की शर्त पर ये कहा कि जो dispute settlement has proved to be ambi ambiguous और अपने नोटिस में इस्लामाबाद को जो नोटिस भेजा गया है भारत सरकार की तरफ से, उसमें उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि भाई इन्होंने हमसे किसी भी तरह की बात अ, बातचीत पर आगे बढ़ने के लिए इनकार कर दिया। और सोर्सेस से ये भी अ, बताया गया कि अ, पाकि इस्लामाबाद को नोटिस मिला, लेकिन उन्होंने निगोशिएट करने के लिए या इस प्रोसेस को आगे बढ़ाने के लिए जानबूझकर किसी भी तरह का कोई एक्शन नहीं लिया गया। और लेकिन अभी तक ये मुद्दा जो है वो पूरी तरह से क्लियर नहीं है। और जो एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट हैं और वाटर एक्सपर्ट हिमांशु ठक्कर, उन्होंने कहा कि अगर मुझे गैस करना पड़े तो India probably seeking to modify article 9 annexure F और G which all have to do with the process of dispute resolution. तो डिस्प्यूट को अ, सुलझाने के लिए इसमें प्रो, जो प्रो, प्रावधान दिए गए हैं इस indus water treaty के अंदर, जहाँ तक अंदेशा है कि भारत उनको उनके अंदर कुछ चेंजेस करेगा और हो सकता है कि इसमें कुछ और भी चीज़ें मॉडिफाई करने के साथ साथ ऐड भी की जाएं। और अ, लेकिन उसके बारे में खुलकर अभी भी कोई कुछ बताना नहीं चाहता या कुछ उस मुद्दे पे बात सामने नहीं आई। उन्होंने ये लेकिन ये भी कहा कि अ, जितना ये कहना आसान है उससे ज़्यादा करना मुश्किल होगा, क्योंकि पाकिस्तान का इस मुद्दे पर अ, हामी भरना ज़रूरी है और वो जल्दी से हामी भरेंगे नहीं। और आगे वो कहते हैं कि I wouldn't be surprised if they are also seeking to clarify the role of the World Bank and dispute resolution. तो हो सकता है कि वर्ल्ड बैंक की इसमें क्या ज़रूरत है, इस मुद्दे पर भी बात उठ जाए कि भाई वर्ल्ड बैंक कौन होता है दो दो देशों के बीच में डिस्प्यूट रिजॉल्व करने वाला थर्ड पार्टी, आप वर्ल्ड बैंक को कैसे ठहरा सकते हैं। और as it is there was inaction from the World Bank from 2017 to 2022 on how to resolve the Kishanganga and Ratle project dispute, said Thakkar. तो पिछले पाँच साल में वर्ल्ड बैंक की तरफ से भी कोई खास एफर्ट नहीं हुए, तो हो सकता है कि वर्ल्ड बैंक की इसमें मीडिएटर बनने की बात पर ही सवाल उठ जाए। और दिसंबर 2016 में वर्ल्ड बैंक ने पॉज करने के लिए कहा था इस प्रोसेस को कि साथ साथ दो दो प्रोसेस एक साथ नहीं चलाई जा सकती, और ये आपको पहले मैंने बता ही दिया था। अब किशनगंगा और रातले प्रोजेक्ट्स है क्या, तो जो indus water treaty है उसके ईस्टर्न रिवर्स जो हैं सतलुज, बीस और रावी, ये india को दिए गए थे कि भाई india इनमें से पानी ले सकता है। और वेस्टर्न रिवर्स जो है वो इंडस, चनाब और झेलम, ये पाकिस्तान को दिए गए थे, bearing certain non consumption uses. कुछ खास तरह की प्रावधानों में इसमें बताए गए थे कि कब पानी ज़्यादा इस्तेमाल या कम इस्तेमाल किया जा सकता है। किशनगंगा जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है भारत सरकार का, इसका उद्घाटन 2018 में हुआ था, जिसमें झेलम प, झेलम पे एक डैम बनाना था। पाकिस्तान ने उस वक्त इसको ये कहकर इसका विरोध किया था कि ये रिवर का जो जो कोर्स है, जो रिवर्स का बहाव है, उसको चेंज कर देगा और हो सकता है कि वाटर लेवल जो है वो कम हो जाए, डिप्लीट हो जाए या वैसा ना रहे जैसा अभी है, या भारत हो सकता है कि उस पानी के बहाव का गलत इस्तेमाल करे, ये भी आरोप लगाए गए थे। तो मई 2010 में पाकिस्तान ने ये मैटर जो है वो रेस किया था परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में। लेकिन 2013 में कोर्ट ने ये रूल किया, पाकिस्तान के फेवर में ही रूल किया कि india जो है वो डैम बना सकते हैं, लेकिन उनको जो मिनिमम फ्लो है वो मेंटेन करना पड़ेगा 9 क्यूबिक मीटर पर सेकंड पे। जो इंडियन गवर्नमेंट का प्रपोजल था वो था 4.25 का, तो उसके मुकाबले वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था कि भई आपको ज़्यादा पानी जो है वो मिनिमम फ्लो जो है मेंटेन करना पड़ेगा कि पाकिस्तान की तरफ ज़्यादा पानी जाए। और सम एडवोकेसी जो मतलब जो थे इसको वर्डिक्ट को क्लियर सेटबैक बता रहे थे india के लिए कि भाई india के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है। पाकिस्तान ने while insisting that it still had technical, अब इतना हो गया था, इतना हो गया था उसके बाद भी पाकिस्तान ने जो है वो टेक्निकल कंसर्न बताए उस डैम को लेके, और उसके बाद भी बातचीत का रास्ता नहीं चुना और कहा कि भाई हमें एक न्यूट्रल एक्सपर्ट चाहिए और एक एक और कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन चाहिए जो इस मैटर को देखे, इस मैटर पे अ, मतलब फैसला दे या बात करे। अगस्त 2016 में पाकिस्तान ने दोबारा वर्ल्ड बैंक के पास चले गए, तो इन लोगों ने एक तरह से मजाक बना दिया कि कभी इधर कभी उधर, कभी वर्ल्ड बैंक के पास, कभी कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, कभी न्यूट्रल एक्सपर्ट की डिमांड। तो ये करते करते फिर भारत की जब एक समय के बाद बर्दाश्त करने की सीमा ख़त्म हो गई तो उन्होंने कह दिया कि भाई अब नोटिस जाएगा सीधा। और फैज़ल नकवी जो एडवोकेट थे, एडवोकेट काउंसिल थे पाकिस्तान की तरफ, गवर्नमेंट की तरफ से इस जो ये सुनवाई हुई, तो उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान ने अपने पैर पे एक तरह से खुद कुल्हाड़ी मार ली है और उनको ये न्यूट्रल एक्सपर्ट की जो डिमांड है वो नहीं करनी चाहिए थी। जब फैसला आपके हक में हो गया तो कोई मतलब नहीं बनता। आफ्टर विनिंग जो केस 2013 में जीतने के बाद पाकिस्तान को न्यूट्रल एक्सपर्ट की डिमांड नहीं करनी चाहिए थी और रेफर करना रेफर करना चाहिए था जो भी मतलब उनको बताई गई थी बातें उन चीज़ों को, और टेक्निकल एस्पेक्ट देखना चाहिए था कि न्यूट्रल एक्सपेक्ट एक्सपर्ट आगे क्या मतलब उनको सुझाव देंगे या नहीं देंगे। अ, लेकिन ये प्लान जो है वो बना नहीं, वर्क वर्कआउट नहीं किया और पाकिस्तान ने एक दोबारा से इल एडवाइज्ड यू टर्न लिया और ऑल रिमेनिंग क्वेश्चन जो है वो डिफरेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में चले गए। अगर वो उस वक्त एक ही जगह पर रहते तो शायद ये मुद्दा सुलझ गया होता। उन्होंने कहा कि अभी इसी कॉन्सिक्वेंस की वजह से ये प्रोग्रेस जो है वो आगे नहीं बढ़ पाई, 5 साल से ये मुद्दा अटका हुआ है और पाकिस्तान अब सेम पोजीशन में है जहाँ 2013 में था। Meanwhile India has completed the Kishan Ganga project. तो india ने अपना प्रोजेक्ट रोका नहीं, वो बनाते रहे, वो कंटिन्यू करते रहे, क्योंकि जो पहला वर्डिक्ट था उसमें एक ये कहा गया था कि भाई india जो है वो कंटिन्यू कर सकता है, लेकिन उसको बस फ्लो ऑफ मेंटेन, वो फ्लो ऑफ वाटर जो है वो मेंटेन करना पड़ेगा। तो india ने तो अपना काम शुरू रखा। अब indus water treaty है क्या, थोड़ा सा इस पे नज़र डालते हैं कि इसके बारे में जो जो भी आपको जानने की ज़रूरत है, बेसिक बेसिक चीज़ें। Indus water treaty एक ट्रीटी है, संधि है जिसके अंदर दोनों देशों को पा, पानी का बंटवारा आप कह सकते हैं एक तरीके से हो गया था, ज़मीन का, सरहद का तो बंटवारा हुआ था, पानी का भी हुआ था साथ में, और पानी ईस्टर्न साइड पर और वेस्टर्न साइड पे बराबर बांट दिया गया था। जो ईस्टर्न साइड था उसमें अराउंड 33 मिलियन एकड़ फीट एनुअली जो था वो india को एलोकेट किया गया अनरिस्ट्रिक्टेड यूज़, और वाटर जो वेस्टर्न रिवर्स पे था वहाँ पर 135 एम ए एफ यानी मिलियन एकड़ फीट के लगभग पानी था, जो जिसका ज़्यादातर हिस्सा पाकिस्तान के पास गया, लगभग 80% हिस्सा पाकिस्तान के पास चला गया था। और ट्रीटी के हिसाब से India has been given the right to generate hydro electricity through run of the river project. ये india को दिया गया है मतलब अधिकार के वो इलेक्ट्रो हाइड्रो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी के प्रोजेक्ट जो हैं वो बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए स्पेसिफिक क्राइटेरिया, डिज़ाइन और ऑपरेशन को ध्यान में उनको रखना है इस ट्रीटी को लेकर। और ट्रीटी पाकिस्तान को भी ऑब्जेक्शन करने का अधिकार देती है कि अगर उन्हें किसी तरह की दिक्कत परेशानी है india के डैम बनाने के स्ट्रक्चर से या उसके एक्शन से, तो वो उस पर आवाज़ उठा सकते हैं। अब पाकिस्तान को इस पूरी ड्रेनेज सिस्टम का 80% मिलता है और india को जो है वो 3.3 करोड़ ऑफ 16.8 करोड़ एकड़ फीट मिलता है। मतलब india के पास 16.8 करोड़ में से 3.3 करोड़ मिलता है। तो ऑलरेडी india के पास कम है और india अपना पूरा जो उसको मिला हुआ है हिस्सा पानी का वो पूरा यूज़ भी नहीं करता, वो 90% के आसपास यूज़ करता है, 10% अभी भी उनका बचा हुआ है। अब प्रॉब्लम ये है कि india जो है वो इसको यूज़ कर सकता है, इस वाटर रिसोर्स को लद्दाख, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान में, राजस्थान के लिए। लेकिन इन स्टेट्स में भी जो पानी है वो ऑलरेडी यमुना और गंगा से सप्लाई होता है। पाकिस्तान के पास केवल इंडस वाटर सिस्टम है जो उसकी लाइफलाइन है और वो उसी के ऊपर डिपेंड है। पंजाब प्रोविंस जो पाकिस्तान की साइड है। और every time India makes a move to use its quota of water और बिल्ड डैम, मतलब जब भी india अपने हिस्से का पानी इस्तेमाल करने की कोशिश करता है तो पाकिस्तान ऑब्जेक्शन कर देता है, जिसकी वजह से फिर डिस्प्यूट होते रहते हैं दोनों कंट्रीज़ में और बा, बात आगे नहीं बढ़ पाती। मिसाल के तौर पर जो टुलबुल नेविगेशन प्रोजेक्ट था, which the Indian government resolved to speed up after the Uri terror attack, उसके बाद टुलबुल जो प्रोजेक्ट नेविगेशन प्रोजेक्ट था उसके उसमें भी ये दिक्कतें, ये परेशानियाँ आई थी और जो india की तरफ से पाकिस्तान की तरफ से called the Wular barrage project by Pakistan. ये आप देखेंगे कि india ने तो काफ़ी कोशिश की थी उस प्रोजेक्ट में भी कि आगे बढ़े, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से फिर मुद्दा उठ गया और उसके बाद वो भी होल्ड पे चला गया। तो the source said the despite repeated efforts by India to find mutually agreeable way forward, Pakistan refuse to discuss the issue during the 5 meetings. तो पाँच मीटिंग होने के बाद भी कोई इसका रिजॉल्व नहीं निकला। अब india क्या कर सकता है? india अपना 13.4 लाख एकड़ का इरिगेशन कर सकता है Jammu Kashmir Ladakh under Indus water treaty, जो, जो अभी ओनली 6.42 लाख एकड़ का लैंड इरिगेटेड है इस यूनियन टेरिटरी में। तो इससे india को और ज़्यादा जो है पानी स्टोर करने का एक ज़रिया मिल जाएगा। हालांकि अभी वहाँ पर कोई स्टोरेज कैपेसिटी इतनी अच्छी डेवलप हुई नहीं है। झेलम, इंडस और Chenab, there is practically no storage capacity developed so far in Jammu and Kashmir. India is also allowed to build run off river dams. वो डैम्स भी बना सकते हैं जो बिना पानी का फ्लो ब्लॉक किए जो है india को एडवांटेज देगा। लेकिन इसके साथ एक और एडवांटेज india के पास हो जाएगी कि वो कभी भी जब भी चाहें, अगर युद्ध की स्थिति होती है या कोई भी पाकिस्तान हरकत करता है तो वो पानी का फ्लो जो है वो रोक सकते हैं। तो इसी को लेके ये सारा जो है बवाल बना हुआ है। आई होप आपको ये इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हुआ होगा कि सारा मुद्दा है क्या आखिर। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है लेकिन टॉपिक भी कुछ ऐसा ही था। तो वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे जल्दी मिले। तो जल्दी ही मिलते हैं आपसे अगली एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।